ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਜਿੱਤਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਲੋਕਲ ਬੋਡੀ ਮੰਤਰਾਲਾ ਦਿੰਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਉਹੀ ਮੰਤਰੀ ਅਗਲਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਉਹੀ ਗੱਲ ਸੱਚ ਹੋਈ ਹੈ। ਪੇਸ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ। 1991 से म्यूनिसिपल कमेटी का स्तर ऊंचा कर कॉरपोरेशन का दर्जा दिया गया है। अब हम एक नज़र डालते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू कर 2017 के विधानसभा चुनावों की परिणामों की ओर। नमस्कार, मैं भाविनी खन्ना न्यूज़ टाउन चैनल के प्रोग्राम पंजाब विधानसभा चुनाव 2022 में आपका स्वागत करती हूँ। उस दौरान जो भी सरकार बनी, उस सरकार में लोकल बॉडी मंत्री पद पर आसीन रहने वाले मंत्री अगला विधानसभा चुनाव नहीं जीत पाए। यहाँ वर्णन योग्य ये है कि राज्य की म्यूनिसिपल कमेटी व म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन लोकल बॉडी मंत्रालय के अंतर्गत आती है और साथ ही साथ इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट भी इसी के अंदर आता है, यानी कि आम आदमी की ज़िंदगी से जुड़े विभाग जैसे जन्म या मृत्यु सर्टिफिकेट, पानी सीवरेज विभाग, फुटपाथ या गली मोहल्लों की सेवा संभाल, बगीचों की सेवा संभाल, स्ट्रीट लाइट आदि के इंतज़ाम इसी विभाग के अंतर्गत होते हैं। लेकिन अब प्रश्न ये है कि ये मंत्री अगले विधानसभा चुनाव क्यों नहीं जीत पाते? इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? क्या वे अपनी जिम्मेदारियां ठीक से नहीं निभा पा रहे या फिर विभाग की अनियमितताएं उनके जीत के आड़े आ रही हैं? फिलहाल आइए एक नज़र हम उन्नीस से 2017 के विधानसभा चुनावों के परिणामों की तरफ डालते हैं। उन्नीस में बनी कांग्रेस सरकार में लोकल बॉडी मंत्री थे डॉक्टर केवल कृष्ण, जो कि उन्नीस में चुनाव हार गए। उन्नीस में अकाली दल भाजपा सरकार बनी तथा बलराम जी दास टंडन को ये विभाग मिला, लेकिन वह भी 2002 में विधानसभा चुनाव जीत नहीं पाए। 2002 में फिर से कांग्रेस विजय हुई तथा चौधरी जगजीत सिंह लोकल बॉडी मंत्री बने थे, लेकिन 2007 में उन्हें भी हार का सामना करना पड़ा। 2007 में भाजपा अकाली दल सरकार में कुछ देर के लिए मनोरंजन कालिया थे, लेकिन फिर तीक्ष्ण सूद ने लोकल बॉडी मंत्री का कार्यभार संभाला और 2012 के चुनाव में तीक्ष्ण सूद हार गए। 2012 में एक बार फिर से अकाली दल भाजपा गठबंधन की सरकार बनी तथा अनिल जोशी लोकल बॉडी मंत्री नियुक्त हुए, लेकिन जोशी भी 2017 का चुनाव हार गए। 2017 में कांग्रेस सरकार के दौरान पहले नवजोत सिंह सिद्धू तथा फिर ब्रह्म मोहिंद्रा ने इस मंत्रालय का कार्यभार संभाला। ब्रह्म मोहिंद्रा तो इस बार पंजाब विधानसभा के चुनाव मैदान में नहीं है। अब 10 मार्च को पता चलेगा कि उन्नीस से शुरू हुई लोकल बॉडी मंत्री के चुनाव हारने की पद्धति अभी तक जारी है या फिर ये कड़ी टूट गई है।